सिमरन, मैं स्कूल जा रहा हूँ। चलो तुम्हें भी दुकान पर छोड़ देता हूँ।
जी नहीं, आपको तो काफी दूर पड़ जाएगा ये रास्ता, मैं खुद चली जाऊंगी।
अरे तो क्या हो गया, अपनी पत्नी के लिए इतना तो कर ही सकता हूँ।
अच्छा, दो मिनट रुको बस, मैं भी चलती हूँ।
वैसे मैं तो कहता हूँ कि तुम ये कपड़ों का काम बंद ही कर दो।
क्यों जी, अच्छा काम चल रहा है, शादी से पहले पापा के साथ भी करती थी ये काम।
हाँ, काम तो अच्छा ही चल रहा है, पर मैं चाहता हूँ कि तुम आराम से रहो।
नहीं नहीं, बल्कि हम दोनों मिलकर काम करेंगे, तभी तो हमारे आने वाले बच्चे का भविष्य सेफ रहेगा।
ओह, क्या तुम प्रेग्नेंट हो? सच में? वाह।
शांत शांत, प्रेग्नेंट तो नहीं हूँ, पर कभी तो होंगी ना, शादी को साल होने वाला है।
हाँ, बस तुम भी थोड़ा काम सेट कर लो, फिर आगे फैमिली प्लानिंग भी करेंगे।
हाँ बिल्कुल, अब तो मेरा भी बहुत मन करता है कि हमारे भी बच्चा हो।
अच्छा, अगर तुम स्कूल टीचर होती तो मजा ही आ जाता।
हाँ, आप किसी कपड़े की दुकान के मालिक होते तो और भी मजा ही आ जाता। <laughs>
<laughs> तुमसे तो बातों में कोई जीत ही नहीं सकता।
अब आप तो इतनी मेहनत करके पढ़ाई करके सरकारी टीचर बने हैं।
तो तुम भी कर लेती।
लेकिन मुझे शौक ही नहीं था ना टीचर बनने का, मुझे तो बिजनेस ही करना था।
अच्छा, ये बात है।
हाँ, बस बहुत हो गई बातें, अब चलिए। इसके बाद कमल अपनी पत्नी को दुकान पर छोड़ देता है और खुद स्कूल चला जाता है। तो यहाँ हमें पता लगता है कि सिमरन लेडीज कपड़ों की दुकान चलाती थी और कमल सरकारी स्कूल टीचर था। कुछ दिनों बाद रात के वक्त सिमरन और कमल खाना खा रहे थे। कमल अपनी दुकान के साथ एक नई दुकान खोल रही है जेंट्स कपड़ों की।
अच्छा।
शुक्र है लेडीज कपड़ों की नहीं है, वरना तो कंपटीशन हो जाता है ना।
हाँ, वो तो है ही। वैसे कौन खोल रहा है?
पता नहीं, मैं तो नहीं जानती। कल दुकान की ओपनिंग है, मुझे भी इनविटेशन कार्ड आया था।
अच्छा, तो दुकान साथ ही है, चली जाना तुम भी।
हाँ, पड़ोसी है, जाना तो पड़ेगा ही। तो अगले दिन शाम के पाँच बजे कमल घर पर ही कुछ बच्चों को ट्यूशन पढ़ा रहा था और पढ़ाते पढ़ाते साढ़े छह बज गए थे।
चलो बच्चों, अब जाओ घर। लेकिन सर अभी तो सात बजे ही नहीं। हाँ हाँ पता है, पर अभी तुम जाओ, कल पढ़ेंगे बाकी का। ठीक है सर।
तो बच्चे उठकर चले जाते हैं और इसके बाद कमल अपनी पत्नी सिमरन के पास दुकान पर पहुंच जाता है और देखता है कि सिमरन दुकान में नहीं थी।
अरे ये सिमरन दुकान छोड़कर कहाँ चली गई?
तभी बाहर से सिमरन आती है। मैंने आपको आते हुए देख लिया था।
कहाँ चली गई थी तुम दुकान को ऐसे खाली छोड़कर?
अरे कहीं नहीं गई थी, आपको बताया था ना नई खुली है साथ वाली दुकान, इसमें ही तो बैठी थी।
ओह अच्छा।
आइए आपको भी मिलवाती हूँ। तो सिमरन कमल को अपने पड़ोस की दुकान में ले जाती है जहाँ वेदांत बैठा था। कमल, ये हैं दुकान के मालिक मिस्टर वेदांत।
हेलो सर, कैसे हैं आप? बधाई हो आपको नई दुकान के लिए। Thank you.
कुछ देर तक बात करने के बाद सिमरन और कमल वापस अपनी दुकान पर आ जाते हैं।
तुम ऐसे दुकान छोड़कर मत जाया करो सिमरन।
मैं बस देखने गई थी कि कैसी बनाई है दुकान।
अच्छा,
आप अचानक से आ गए, बताया भी नहीं।
तो मैं आ नहीं सकता क्या?
बिल्कुल आ सकते हैं, आपकी ही तो दुकान है।
बस आज बच्चों की जल्दी छुट्टी कर दी थी और सोचा थोड़ी देर दुकान पर बैठ जाता हूँ।
हाँ ये तो अच्छा किया, मैं तो कहती हूँ रोज ही आ जाया करो, मेरी भी हेल्प हो जाएगी।
हाँ हाँ ट्यूशन के बाद मैं फ्री ही होता हूँ, आ जाया करूँगा।
पहले भी आपने बहुत बार कहा है, पर आते ही नहीं हैं।
बस तुम्हें तो पता ही है, मैं सारा दिन बच्चों को पढ़ाकर थक जाता हूँ, फिर ट्यूशन से मैं सात बजे फ्री होता हूँ और आठ बजे तो तुम भी वापस आ जाती हो।
ठीक है, समझ गई। तो इस तरह से कमल कभी कभी दुकान पर पहुंच जाता था और जब भी वो वहां जाता था तो देखता था कि या तो वेदांत सिमरन के पास खड़े होकर बातें कर रहा होता था या फिर सिमरन वेदांत की दुकान पर होती थी। कमल को कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर ये बात चुभ रही थी। एक दिन रात में।
सिमरन, तुम उस वेदांत से ज्यादा बातें मत किया करो।
नहीं, मैं ज्यादा बातें नहीं करती, बस वही आ जाता है या कभी मुझे बुला लेता है।
वो क्यों तुम्हें बार बार बात करने के लिए बुला लेता है?
उसका लड़की का कुछ इशू चल रहा है, बस उसी चक्कर में मुझसे बात करता है।
दूर ही रहा करो ऐसे लोगों से।
अच्छा <laughs> ठीक है, अब नहीं जाऊंगी। तभी सिमरन कमल को गले से लगा लेती है। आप चिंता मत कीजिए, मैं आपको कभी धोखा नहीं देने वाली, मुझ पर भरोसा रखिए।
हाँ मुझे तुम पर भरोसा है, लेकिन लोगों पर नहीं है ना।
ठीक है, मैं फिर भी ध्यान रखूंगी। तो कुछ दिनों बाद फिर से कमल दुकान पर जाता है तो दूर से देखता है कि वेदांत फिर से सिमरन की दुकान पर था और बातें कर रहा था। तभी कमल उनके पास पहुंचता है।
हेलो सर, कैसे हैं आप? ठीक हूँ। आप दुकान पर कम बैठते हैं क्या? क्या मतलब? मैं समझा नहीं। जब भी मैं आता हूँ आप यहीं होते हैं, सिमरन से बातें कर रहे होते हैं। आजकल ये आती नहीं मेरी दुकान पर, तो मैं आ जाता हूँ।
हाँ, आजकल मुझे टाइम ही नहीं मिलता।
और सर, मैं दुकान का भी पूरा ध्यान रखता हूँ। ये बिल्कुल साथ में ही तो है दुकान, फिर भी थोड़ा दुकान पर बैठकर भी ध्यान देना चाहिए। हम्म, अच्छा मैं चलता हूँ।
तो वेदांत वहां से चला जाता है।
सिमरन, मैंने तुमसे क्या कहा था, इससे दूर रहा करो।
अब देखो वही आ गया तो मैं क्या करूं, मना नहीं कर सकती, आखिर पड़ोसी है।
पड़ोसी है तो क्या सारा दिन बातें करता रहेगा?
मैंने बताया था ना, वो लड़की के चक्कर में कुछ हेल्प लेने की बात करता रहता है।
ये सब ढोंग है उसके। मैं जब भी आता हूँ ये हंसकर बातें ही कर रहा होता है।
ऐसा नहीं है, सच में, मेरा विश्वास कीजिए।
ठीक है, मुझे इस बारे में ज्यादा बहस नहीं करनी अब।
तो इस तरह धीरे धीरे कमल के मन में शक का बीज बड़ा हो रहा था और अंदर ही अंदर वो काफी कुछ सोचने लगा था। खैर दोनों घर जाते हैं।
सिमरन, अब बहुत हो गया, मेरा दिमाग ठीक नहीं है।
क्या हुआ जी?
तुम ये कपड़ों का काम बंद कर दो या फिर हमारा रिश्ता खत्म कर दो।
ये आप कैसी बातें कर रहे हैं?
मुझे तुम्हारा काम करना पसंद नहीं है।
आप मुझ पर शक कर रहे हैं उस वेदांत की वजह से? लेकिन मैं आपको बता चुकी हूँ कि।
मुझे कुछ नहीं सुनना सिमरन, तुम मेरी पत्नी हो, अगर मुझे कोई चीज नहीं अच्छी लगती है तो तुम्हें समझना होगा।
ठीक है, मैं समझ गई, मैं अब काम नहीं करूंगी। काम से ज्यादा मेरे लिए जरूरी आप हैं।
ठीक है, फिर मैं डीलर से बात करता हूँ और वो दुकान बिकवा देता हूँ।
ठीक है, लेकिन रिश्ता खत्म करने की बात आज के बाद फिर कभी मत करना।
ठीक है, नहीं करूंगा।
कुछ ही दिनों में कमल दुकान को बेच देता है। धीरे धीरे और वक्त निकल जाता है।
एक दिन दोपहर के वक्त कमल स्कूल से घर आता है तो देखता है घर पर वेदांत बैठा था। कमल हैरान हो जाता है, लो आ गए ये भी।
हेलो सर, वो सिमरन जी ने तो काम बंद कर दिया, तो मैंने सोचा घर पर ही जाना पड़ेगा बात करने के लिए। अच्छा, अब दुकान नहीं तो घर सही, अब आप घर तक भी आ गए हैं। सर आप गलत समझ रहे हैं, मैं तो अभी चले जाइए मेरे घर से। मेरी गैर हाजिरी में मेरी पत्नी के पास आने का आप मतलब ही समझते हैं। सर ये कैसी बातें कर रहे हैं आप? मेरे और सिमरन जी के बीच में सिर्फ मुझे कुछ नहीं सुनना।
आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? आप हम दोनों के लिए जो भी कुछ सोच रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं कसम खाकर कहती हूँ।
तुम चुप रहो सिमरन। वेदांत पहले तो तुम निकलो यहाँ से। ये आप अच्छा नहीं कर रहे हैं। आपकी पत्नी देवी जैसी है और आप इन पर शक कर रहे हैं। तुम मुझे मत बताओ कि मेरी पत्नी कैसी है। तुम मेरे घर से निकल रहे हो या मैं पुलिस को बुलाऊं?
इतना सुनकर वेदांत वहां से चला जाता है। वहीं कमल और सिमरन के बीच में काफी झगड़ा होता है।
बहुत हो गया सिमरन तुम्हारा ये सब।
<laughs> आप क्या कह रहे हैं मुझे?
तुम जैसी औरतें घटिया होती हैं, चाहे घर हो या बाहर, हर जगह मुंह मारना है तुम्हें तो।
भगवान की खातिर चुप हो जाइए।
अच्छा है हमारी कोई औलाद नहीं है, उसे भी ऐसी गंदी शिक्षा देती तुम।
आप पछताएंगे अपनी इन बातों पर जब आपको सच्चाई पता लगेगी। <laughs>
सच तो मैंने आज अपनी आंखों से ही देख लिया। मेरी गैर हाजिरी में तुम वेदांत को बुलाती हो, न जाने और किसे बुलाती होगी।
नहीं, मैंने नहीं बुलाया उसे। भला मैं क्यों बोलूंगी आने को? वो सिर्फ।
मुझे कुछ नहीं सुनना, मेरी नजरों से दूर हो जाओ, चरित्रहीन कहीं की। हो सके तो मेरी जिंदगी से भी।
आप सोच समझकर बोल रहे हैं ना ये बात?
हाँ बिल्कुल, तुम जैसी औरत को मैं देखना भी नहीं चाहता।
और तभी सिमरन रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है और कमल दूसरे कमरे में बैठ जाता है। कुछ देर बाद कमल जब कमरे से बाहर आता है तो देखता है घर में कोई भी नहीं था। तो सिमरन कहाँ चली गई थी? क्या कमल का शक सही था या फिर कुछ और ही घटना होने वाली थी? लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि कमल और सिमरन के बीच सब अच्छा चल रहा था, लेकिन सिमरन की दुकान के पड़ोसी वेदांत की वजह से कमल के मन में शक पैदा हो गया था और उसने सिमरन को काम करने से भी रोक दिया था। लेकिन वेदांत को अपने घर पर देखकर कमल का गुस्सा सातवें आसमान पर था और इस वजह से ही कमल और सिमरन के बीच काफी झगड़ा हुआ और कमल ने सिमरन को रिश्ता खत्म करने तक की बात कह दी थी। अब आगे कमल कमरे से बाहर आता है तो घर में कोई नहीं होता और तभी सिमरन मेन गेट से हाथ में सब्जी लेकर अंदर आती है।
मुझे तो लगा कि तुम घर छोड़कर चली गई हो, लेकिन फिर से दर्शन हो गए तुम्हारे।
अच्छा, मतलब आप सचमुच चाहते हैं कि मैं घर छोड़कर चली जाऊं?
हाँ, चाहा तो मैंने यही था और सोचा कि अपने आशिक के साथ भाग गई होगी, लेकिन
मेरे और वेदांत के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है, वो तो मुझे बहन की तरह समझता है।
शर्म आनी चाहिए तुम्हें ये बात बोलते हुए।
और आप जो मुझ पर ऐसे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उनका क्या?
मैं कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, मैं तो सच ही बोल रहा हूँ।
लेकिन मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है।
चाहे जो भी हो, मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकता। तुम जैसी घटिया औरत मेरी ज़िंदगी से दूर ही रहे तो अच्छा है।
मैं कहाँ जाऊँगी?
ये सब मैं नहीं जानता। फ़िलहाल मैं शहर से बाहर जा रहा हूँ किसी काम से। मेरी ट्रेन है।
लेकिन कहाँ?
ये सब मैं बताना ज़रूरी नहीं समझता। चार दिन में आऊँगा और उम्मीद करता हूँ कि मुझे तुम घर में नहीं मिलोगी।
ऐसा मत कहिए, आपके बिना मेरी ज़िंदगी खत्म हो जाएगी।
ये सब ढोंग मेरे सामने मत करो। अब मैं जा रहा हूँ।
तो कमल अपना सामान पैक करता है और सीधा रेलवे स्टेशन पहुँच जाता है। वहीं घर पर सिमरन बहुत दुख में बैठी थी। न जाने हमारे रिश्ते को किसकी नज़र लग गई। कमल मुझे इतना गलत समझ रहे हैं। शायद मुझे उनकी ज़िंदगी से चले जाना चाहिए। उधर कमल चार दिन के बाद वापस ट्रेन से अपने शहर आता है। तभी उसको रेलवे स्टेशन पर वेदांत एक औरत के साथ मिल जाता है।
ओह, वेदांत तो आज यहाँ हो तुम? हाँ सर तो आज इनके साथ हो। ये कौन है?
ये कौन है वेदांत?
ये सिमरन जी के पति हैं।
ओह हेलो सर, मैं वेदांत की पत्नी। सर आपकी पत्नी बहुत अच्छी हैं। आज उन्हीं की वजह से हम दोनों साथ हैं।
क्या मतलब?
वेदांत, आपने इन्हें बताया नहीं सिमरन जी ने हमारा रिश्ता बचाने के लिए कितनी मदद की है?
वो बस मैं बताने ही वाला था, पर मौका नहीं मिला।
अच्छा कोई बात नहीं, पर मैं सिमरन जी की बहुत बहुत आभारी हूँ। आज उन्हीं की वजह से वेदांत और मैं साथ हैं।
लेकिन ये सब क्या बोल रहे हैं आप लोग? तुम जरा यहाँ रुको, मैं इनसे बात करके आता हूँ।
तो वेदांत और कमल थोड़ा सा साइड में होकर बात करने लग जाते हैं।
सर, उस दिन आपने मेरी और सिमरन जी की बहुत बेइज्जती की थी और हम दोनों के रिश्ते को लेकर न जाने क्या क्या सोच लिया था। लेकिन मैं उस दिन आपके घर पर शादी का कार्ड देने आया था। क्या? हाँ सर, पर तुम सिमरन के पास दुकान पर बैठे रहते थे और बातें करते रहते थे, वो सब? सिमरन जी को मैं अपनी बड़ी बहन की तरह समझता हूँ और मेरे रिश्ते को लेकर मुझे उनकी कुछ मदद चाहिए थी। उन्हीं की वजह से आज मेरी शादी उसी लड़की से हुई है जिसे मैं चाहता था। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। बिल्कुल सर, आपकी पत्नी बहुत अच्छी है और पवित्र है। आप बहुत किस्मत वाले हैं।
ये सच्चाई जानकर कमल के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है और वो जल्दबाजी में अपने घर पहुँचता है। कमल सिमरन को आवाज़ लगाने लगता है।
सिमरन सिमरन तुम कहाँ हो? मुझसे गलती हो गई सिमरन, मुझे माफ़ कर दो।
कमल घर में हर जगह देखता है, लेकिन घर पर कोई भी नहीं था। तभी कमल को सिमरन के तकिए के पास एक चिट्ठी मिलती है, जिसमें लिखा था, कमल, मैं हमेशा आपकी थी और आपकी ही रहूँगी, लेकिन आपने मुझे चरित्रहीन कहा और मुझ पर शक किया, और अब आप चाहते हो मैं आपकी ज़िंदगी से चली जाऊँ तो आपकी खुशी के लिए मैं आपकी ज़िंदगी से जा रही हूँ।
नहीं सिमरन, नहीं, वापस आ जाओ। प्लीज़, कहाँ चली गई तुम? मुझसे गलती हो गई सिमरन, गलती हो गई।
और इस तरह से कमल को अपने किए पर काफी पछतावा होता है। सिमरन का फोन भी बंद था और वहीं सिमरन न जाने कौन से शहर में दुख भरे हालात में सड़कों पर घूम रही थी। तभी एक घर से ग्यारह साल की एक लड़की रोती हुई बाहर आती है। <laughs> आंटी, आंटी जल्दी चलिए, मेरी हेल्प कीजिए प्लीज आंटी। क्या हुआ बेटा? आप अंदर चलिए, मेरी मम्मी की हालत बहुत खराब है और मेरे घर पर कोई नहीं है, जल्दी। सिमरन जल्दी से घर के अंदर जाती है और देखती है उस लड़की की मम्मी फर्श पर गिरी हुई तड़प रही थी। अरे क्या हुआ बहन आपको? मैंने एम्बुलेंस को कॉल भी कर दी पर अभी तक आई नहीं है। तो कुछ देर बाद एम्बुलेंस आकर उस औरत को हॉस्पिटल ले जाती है। लड़की अपनी माँ को देखकर रोती रहती है। डॉक्टर साहब जल्दी इनका इलाज कीजिए। उस औरत को डॉक्टर चेक करता है और कुछ देर बाद बाहर आता है।
उनके पास कुछ ही वक्त बचा है, वो आपसे और अपनी बेटी से मिलना चाहती है। जाइए, जल्दी से अंदर जाइए।
सिमरन उसकी बेटी के साथ उस औरत के पास जाती है। वो रोते हुए सिमरन का हाथ पकड़ लेती है। अब मैं नहीं बचूंगी बहन, ये मेरी बेटी नव्या है, इसका ध्यान रखना। नहीं नहीं, ऐसे मत कहिए, आपका इलाज हो जाएगा। नहीं बहन, बस मेरी बेटी का ध्यान रखना। नव्या बेटी, आज से ये तुम्हारी छोटी माँ है, इनकी हर बात मानना। <laughs> ठीक है मम्मी। ऐसे मत कहिए, आप ठीक हो जाएंगी। और इसके पापा भी नहीं हैं, इसे छोड़ना मत बहन, मैं हाथ जोड़ती हूँ, ये अनाथ हो जाएगी। ठीक है, मैं नव्या का ध्यान रखूंगी, पक्का। मुझे पता नहीं आप कौन हैं, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि आप ये वादा पूरा करोगी। हाँ हाँ बिल्कुल करूंगी, भगवान ने मुझे इसी कारण से यहाँ भेजा होगा। जब तक इसकी मांग में सिंदूर नहीं भर जाता तब तक ये तुम्हारी। और तभी नव्या की माँ तेज से सांसें लेने लगती है। मम्मी नहीं मम्मी। और कुछ ही मिनटों में नव्या की मम्मी दम तोड़ देती है। तभी सिमरन भी रोते हुए नव्या को गले से लगा लेती है। पहले भगवान जी ने मेरे पापा को बुला लिया और अब मेरी मम्मी को भी बुला लिया। चिंता मत करो बेटा, मैं हूँ तुम्हारे साथ। हाँ छोटी माँ, मम्मी ने बोला था आज से आप मेरी छोटी माँ हो और मैं आपकी हर बात मानूंगी। ठीक है बेटा। अब सिमरन नव्या की देखभाल करने के लिए उसी के घर में रहने लगी थी। न जाने कुदरत ने क्या खेल खेला, नव्या के माँ बाप नहीं रहे और बेटी के रूप में मुझे नव्या मिल गई। नव्या के लिए मुझे जीना होगा। सिमरन ने सिलाई का काम भी शुरू कर दिया था और वो नव्या को पढ़ाती भी थी। देखते ही देखते दस साल बीत गए। छोटी माँ, अब मेरा कॉलेज का आखिरी साल है, आज से मैं फाइनल ईयर में हो गई हूँ।
हाँ बेटा, बस एक साल रह गया है, फिर कॉलेज पूरा। हाँ बेटी, बस जल्दी से तेरी शादी कर दूं, यही आखिरी सपना है मेरा। क्यों छोटी माँ, मैं आपको अच्छी नहीं लगती? तू तो मुझे बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जब तक तेरी मांग में सिंदूर नहीं भर जाता तब तक मेरा फर्ज पूरा नहीं होगा। हाँ मुझे पता है, मेरी माँ ने आपको यही एक काम सौंपा था। हाँ बेटी, इतनी पुरानी बात तुझे आज भी याद है? हाँ छोटी माँ, मुझे सब याद है। अच्छा हुआ आप मुझे उस दिन गली में मिल गई थी, वरना न जाने मेरा क्या होता। अच्छा हुआ तू मेरी जिंदगी में आ गई, वरना न जाने मेरा भी क्या होता। मैं कुछ समझी नहीं छोटी माँ। कुछ नहीं बेटा, तू ये सब छोड़। तभी दरवाजे की घंटी बजती है। जा तो देख कौन आया है। हाँ जाती हूँ। सिमरन जैसे ही दरवाजा खोलती है, गेट पर नीलम खड़ी होती है। उसके हाथ में कैरी बैग था। अरे नीलम जी आप आइए, काफी टाइम बाद आई हैं आप। हेलो आंटी जी, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ बेटा, तुम बताओ। क्या बात है, इतने वक्त से आई नहीं आप सूट सिलवाने? बस सिमरन जी सूट ही नहीं लिया था, अब ये देखो नए सूट लाई हूँ, ये सिल देना जरा। हाँ हाँ क्यों नहीं। कुछ भी कहो सिमरन, सूट तो तुम बहुत अच्छे सिलती हो सच में। हाँ आंटी जी, माँ तो बहुत टैलेंटेड हैं। हाँ वो तो है ही। अच्छा छोटी माँ, मैं अब कॉलेज चलती हूँ। तो नव्या कॉलेज चली जाती है। नीलम और सिमरन बातें करने लगती हैं। मेरे बेटे ने भी कॉलेज चेंज कर लिया है। अच्छा, कौन से कॉलेज में लगा दिया? वो तो सरकारी कॉलेज में ही है। और तुम्हारी बेटी कौन से कॉलेज में है? ये भी सरकारी कॉलेज में ही है। हाँ, प्राइवेट कॉलेज में तो खर्चा ही बहुत हो जाता है। हाँ सही कहती हैं आप। असल में नीलम हमेशा सिमरन से ही सूट सिलवाया करती थी और दोनों में थोड़ी जान पहचान भी थी। वहीं नव्या कॉलेज में जाती है तो देखती है क्लास में एक नया लड़का बैठा था और बुक पढ़ रहा था। अरे ये तो न्यू एडमिशन लग रहा है। आ, हाँ आज ही आया है। तभी क्लास में प्रोफेसर आ जाता है।
बच्चों, आज हमारी क्लास में एक नया मेंबर आया है।
और तभी वो लड़का अपनी सीट से खड़ा हो जाता है।
ये है मिस्टर दिवाकर। ये स्टेट टॉपर रह चुके हैं, हर साल टॉप किया है, लेकिन किसी वजह से इन्हें अपना पुराना कॉलेज चेंज करके यहाँ आना पड़ा।
वहीं नव्या कुछ सामान लेने के लिए मार्केट में जाती है और तभी उसकी नजर बाजार में एक जगह पर पड़ती है और उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। नहीं नहीं <laughs> और उसके झरझर आंसू बहने लग जाते हैं। वो एक ही जगह पर सुन्न खड़ी रहती है। लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि सिमरन घर से चली जाती है और अनजान शहर में वो नव्या से मिलती है और मौत से जूझ रही नव्या की माँ तब सिमरन को नव्या की जिम्मेदारी सौंप देती है और फिर सिमरन भी नव्या का अपनी बेटी की तरह ध्यान रखती थी। देखते ही देखते दस साल बीत जाते हैं। नव्या की क्लास में एक नया लड़का आया था जो कि काफी सीधा और पढ़ाकू था। वहीं बाजार में अचानक सिमरन कुछ देखकर घबरा जाती है। अब आगे।
सिमरन देखती है कि सड़क के दूसरी तरफ कमल खड़ा है और सब्जी ले रहा है। सिमरन के आंसू बह रहे थे, वो सुन्न पड़ गई थी। कमल यहाँ इस शहर में। <laughs> और तभी अचानक कमल की नजर भी सिमरन पर पड़ती है। बीच से गुजरते ट्रैफिक के कारण दोनों सड़क से अलग अलग किनारों से एक दूसरे को देख रहे थे।
सिमरन इस शहर में है और मेरा ट्रांसफर भी यही होना था।
और तभी सड़क पर से एक बड़ा ट्रक गुजरता है और कमल देखता है कि अब सिमरन वहां से जा चुकी थी। सिमरन रोती हुई घर आ जाती है। <laughs> छोटी माँ, क्या हुआ? आप रो क्यों रही हैं? कुछ नहीं बेटा। बताओ, वरना मैं भी रो दूंगी। आपको पता है ना मैं आपको रोते हुए नहीं देख सकती। बेटा, सड़क पर किसी का एक्सीडेंट देख लिया था, उसका काफी खून बह रहा था, तो बस मुझे रोना आ गया। ओहो माँ, आप भी ना बड़े कच्चे दिल की हैं। हाँ बेटा, वो तो मैं हूँ। और तभी नव्या अपनी माँ को गले से लगा लेती है। सिमरन अपने कमरे में जाती है और अपने पति की पुरानी यादों में खो जाती है। लगता है कमल ने इस शहर में किसी और औरत से शादी कर ली है, इसलिए वो यहाँ रह रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ कमल भी सिमरन के लिए ऐसा ही कुछ सोचता रहता है।
लगता है सिमरन ने इसी शहर में किसी से शादी कर ली होगी, तभी वो यहाँ है।
तो कमल अपनी सोच में था और सिमरन अपनी, लेकिन दोनों ही एक दूसरे की सच्चाई नहीं जानते थे। तो दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है आज हमारी क्लास में एक नए प्रोफेसर आने वाले हैं? हाँ नव्या, ये तो सब जानते हैं। तो हम सब बहुत अच्छे से उनका स्वागत करेंगे। मैं उनके लिए बोर्ड पर कुछ लिख देती हूँ। नव्या बोर्ड पर वेलकम सर लिख देती है। तभी क्लास का एक लड़का उसके पास आता है।
बहुत बढ़िया, देखो मैं भी इसमें तुम्हारा साथ देता हूँ कुछ बनाकर।
तभी वो लड़का ब्लैक बोर्ड पर एक कार्टून बना देता है और जाकर अपनी सीट पर बैठ जाता है। ये क्या किया तुमने? वो हमारे गुरु हैं और उनके साथ ऐसा सुलूक?
तुम ज्यादा समझदारी मत दिखाओ, चुपचाप से अपनी जगह पर बैठ जाओ।
नहीं बैठूंगी, तुम आने दो प्रोफेसर को, मैं सब बता दूंगी।
ज्यादा जुबान मत चलाओ, अगर किसी ने भी मेरा नाम लिया तो अपना हिसाब लगा लेना।
और तभी क्लास में नए प्रोफेसर की एंट्री होती है और वो कोई और नहीं बल्कि कमल ही था। नव्या भी बोर्ड के पास खड़ी थी।
तो मेरे स्वागत की तैयारियां की हैं आपने, बहुत खूब।
नहीं सर, ये सब तो।
सर ये सब इस नव्या ने ही किया है, इसी ने सबको कहा कि क्लास में नए प्रोफेसर आएंगे।
नहीं सर, मैंने कुछ भी नहीं किया, मैं सच कह रही हूँ।
तो ये सब किसने किया है?
और तभी दिवाकर अपनी सीट से खड़ा होता है और लड़के की तरफ इशारा करता है।
सर ये सब इस लड़के का काम है, मैंने खुद देखा था और इसने सबको धमकी भी दी थी, इसीलिए सब चुप है। अच्छा, पर कोई बात नहीं, मैं किसी को कोई सजा नहीं देने वाला। जिसने भी किया हो मेरी तरफ से उसको धन्यवाद। सबके अपने अपने संस्कार होते हैं।
और तभी वो लड़का शर्म से गर्दन झुका लेता है।
फिर क्लास के बाद नव्या दिवाकर के पास जाती है। थैंक यू दिवाकर, क्लास में किसी ने भी मेरा साथ नहीं दिया सिवाय तुम्हारे।
मैं हमेशा सच का साथ देता हूँ, थैंक्स की कोई जरूरत नहीं है।
ठीक है, मुझे लगता है हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन सकते हैं।
हाँ क्यों नहीं, तुम भी मुझे समझदार लगी।
तो इस तरह दिवाकर और नव्या में दोस्ती हो जाती है। तभी वो लड़का नव्या और दिवाकर के सामने आकर खड़ा हो जाता है।
क्यों बे दिवाकर, ज्यादा जवानी चढ़ रही है क्या तुझे? हाँ चढ़ रही है, तो फिर तुझे तो मैं ऐसे ही जमीन में गाड़ दूंगा।
तभी दिवाकर खींचकर उसे एक थप्पड़ लगाता है और वो लड़का नीचे गिर जाता है।
तू ये मत सोचना कि सिर्फ मुझे पढ़ना ही आता है, मुझे बाकी सब चीजें भी आती हैं।
<laughs> अब आया ना मजा, ये इसी लायक था। दिवाकर, बहुत अच्छा किया। और तभी वो लड़का डरते हुए वहां से भाग जाता है। तुमने तो कमाल कर दिया दिवाकर, मुझे लगा तुम बड़े सीधे हो।
मैं बहुत सीधा हूँ, लेकिन कमजोर नहीं हूँ, ना ही डरपोक।
हाँ वो तो मैंने अभी देख ही लिया डेमो। <laughs> धीरे धीरे नव्या और दिवाकर के बीच नजदीकियां बढ़ने लग जाती हैं। एक दिन दोनों कॉलेज के गार्डन में बैठे थे।
नव्या, क्या तुम मेरे साथ ये दोस्ती का रिश्ता चेंज करना चाहती हो?
मैं कुछ समझी नहीं दिवाकर।
मैं सोच रहा था कि अब हम दोस्त ना रहकर इससे आगे बढ़ते हैं।
<laughs> अच्छा, अब समझ गई।
तुम हंस रही हो, इसका मतलब तुम्हारी हाँ है।
हाँ दिवाकर, तुम भी मुझे बहुत अच्छे लगते हो।
अच्छा, पहले हम अपनी जिंदगी सेट करेंगे, उसके बाद एक साथ इस रिश्ते में आगे से आगे बढ़ते जाएंगे।
ठीक है दिवाकर,
तो चलो हम दोनों मार्केट जाकर आते हैं।
लेकिन कॉलेज?
कॉलेज तो थोड़ी देर में ऑफ हो जाएगा, फिर चल लेंगे।
तो कुछ देर बाद दिवाकर नव्या को लेकर एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में पहुंच जाता है। लेकिन हम यहाँ कपड़ों वाले मार्केट में क्यों आए हैं?
कपड़े लेने आए हैं ना, मैं तुम्हारे लिए कुछ खरीदता हूँ।
अच्छा, तो बुद्धू सरप्राइज देना था ना।
हाँ, सरप्राइज दूंगा। तुम अलग से जाकर कुछ देखो और मैं यहाँ तुम्हारे लिए कुछ देखता हूँ।
ठीक है, मैं दूसरी साइड जाती हूँ, तब तक तुम देख लो क्या लेना है। तो दिवाकर नव्या के लिए सूट देखने लगता है, लेकिन उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि कौन सा सूट लिया जाए।
ओहो, कितना मुश्किल है लड़कियों के लिए सूट लेना, कुछ समझ ही नहीं आ रहा।
तभी दिवाकर को वहां एक औरत खड़ी दिखाई देती है जो कि कपड़े ही देख रही थी। दिवाकर उसके पास जाता है।
सुनिए आंटी जी।
वो औरत कोई और नहीं बल्कि सिमरन ही थी, लेकिन वो एक दूसरे को नहीं जानते थे। हाँ बेटा बताओ।
आंटी जी, मुझे मेरी होने वाली पत्नी के लिए एक सूट लेना है, तो क्या आप मेरी मदद कर सकती हैं?
हाँ हाँ बेटा, क्यों नहीं।
थैंक यू सो मच. मुझे बिल्कुल भी नहीं पता लग रहा कि कौन सा सूट अच्छा लगेगा।
<laughs> कोई बात नहीं, चलो मैं बताती हूँ। तो सिमरन दिवाकर के साथ बैठकर वहां सूट देखने लगती है। तो तुम अपनी पत्नी को साथ ही ले आते।
अभी वो मेरी पत्नी बनी नहीं है ना, बनने वाली है और मुझे उसे सरप्राइज देना है।
ओह अच्छा।
वैसे उसे मैं साथ ही लाया हूँ, पर फिलहाल वो इस दुकान में नहीं है।
ओह अच्छा। तो दोनों सूट देखने लगते हैं। ये वाला देखो कितना सुंदर लग रहा है।
हाँ बहुत सुंदर है, लेकिन शायद उसे ये रंग नहीं पसंद।
अच्छा, और ये वाला?
असल में मुझे पता ही नहीं कि उसे कौन सा रंग पसंद है।
इससे अच्छा तो उसे यहाँ बुला ही लो, अपनी पसंद का ले लेगी तो पहन भी लेगी।
हाँ मैं भी यही सोच रहा हूँ। मैं अभी आता हूँ। आप जरा दो मिनट रुकना बस।
तो दिवाकर वहां से नव्या के पास चला जाता है।
नव्या, अब तुम ही बताओ कि कौन सा सूट लेना है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। एक आंटी से भी हेल्प ली।
अच्छा <laughs> चलो। तो दोनों वहां पहुंचते हैं। तभी सिमरन और नव्या एक दूसरे को देखकर चौंक जाती है।
आंटी जी, यही है नव्या, मेरी होने वाली पत्नी।
अच्छा, बहुत सुंदर है बेटा। दिवाकर,
क्या हो गया तुम्हें? पसीने क्यों आ रहे हैं?
गर्मी बहुत है ना, बेचारी को पसीना आ रहा है।
लेकिन यहाँ तो एसी चल रहा है।
अब क्या होगा? क्या हुआ बेटा? होना क्या है, कुछ भी नहीं होगा।
अरे क्या हो गया? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना?
हाँ ये बिल्कुल ठीक है, और मैं कह रही थी इसे नीला रंग बहुत पसंद है।
आपको कैसे पता?
मुझे तो पता ही होगा बेटा, मैं इसकी माँ जो हूँ। माँ, ये वो वो ये दिवाकर है। हाँ हाँ, सब पता लग गया मुझे।
आ, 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 आंटी जी माफ़ करना, मुझे पता नहीं था।
<laughs> कोई बात नहीं बेटा, तुम दोनों घबराओ मत। माँ, आप मुझसे नाराज हैं क्या? नहीं बेटा, बिल्कुल नहीं हूँ, चिंता मत करो।
ओह, लगता है आंटी जी एडवांस है। ये तो बहुत अच्छी बात है।
हाँ बिल्कुल, तो अब हम सब घर चलते हैं।
नहीं नहीं, मैं क्या करूँगा, आप लोग जाइए, नव्या को भी ले जाइए।
नहीं बेटा, तुम भी चलो, कोई परेशानी नहीं है, पास में ही है घर। हाँ दिवाकर, चाय पियेंगे। हाँ, तुम दोनों की कहानी भी तो सुननी है मुझे। तो तीनों घर पहुंच जाते हैं और सिमरन सबके लिए चाय बनाती है। कुछ देर बाद सिमरन के घर की घंटी बजती है और दरवाजे पर नीलम थी। आइए नीलम जी। मैंने सोचा सूट ले आती हूँ, सिल ही दिए होंगे आपने। हाँ हाँ, सिल दिए, आप अंदर आइए। और तभी नीलम अंदर आती है और दिवाकर को वहां देखकर हैरान हो जाती है और दिवाकर फटाक से खड़ा हो जाता है। क्या हुआ दिवाकर बेटा, खड़े क्यों हो गए? नमस्ते आंटी जी, कैसी हैं आप? मैं तो ठीक हूँ, लेकिन ये लड़का यहाँ क्या कर रहा है? लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि सिमरन बाजार में कमल को देख लेती है और दोनों ही एक दूसरे को देखकर हैरान हो जाते हैं। वहीं कॉलेज में नव्या और दिवाकर के बीच भी नजदीकियां बढ़ने लगी थी और आखिर एक दिन सिमरन को भी नव्या और दिवाकर के इस रिश्ते का पता लग जाता है, लेकिन सिमरन को इससे कोई ऐतराज नहीं था। वहीं अचानक नीलम दिवाकर को सिमरन के घर देखकर चौंक जाती है, लेकिन क्यों? देखते रहिए आगे। क्या हुआ नीलम जी, आप जानती हैं क्या इस लड़के को? बहुत अच्छे से जानती हूँ, तभी तो मैं इतनी हैरान हो गई हूँ। दिवाकर, क्या हुआ? तुम्हारे चेहरे का रंग क्यों उड़ गया है?
वो आ, ये
क्या वो ये क्या हो गया है बताओ भी। पहले मुझे ये बताओ इन दोनों का क्या सीन चल रहा है सिमरन? दिवाकर ने कहा कि वो नव्या से प्यार करता है और ये दोनों एक दूसरे से शादी भी करने वाले हैं। आंटी जी बताइए क्या बात है? दिवाकर मेरी क्लास में ही पढ़ता है, हम काफी वक्त से साथ हैं। ओ, तो ये बात है। क्या हुआ नीलम जी, आप गुस्से में लग रही हैं?
<laughs> तभी नीलम जोर जोर से हंसने लगती है और दिवाकर की सांस में सांस आती है।
हे भगवान, उफ, शुक्र है डरा ही दिया मम्मी आपने।
मम्मी?
हाँ, ये मेरी मम्मी है।
हाँ, ये मेरा सपूत है, पर मुझे क्या पता था कि ये नव्या से प्यार करता है। <laughs> अरे ये तो कमाल ही हो गया, कैसे गोल गोल बात की है आपने भी। आंटी जी, आपने भी डरा ही दिया था, मुझे लगा कहीं मैंने कोई गलती कर दी है। अच्छा सिमरन, पहले मैं तुम्हारी कस्टमर थी और अब समधन बनने वाली हूँ। <laughs> हाँ नीलम जी, सही कहा आपने।
मुझे लगा मम्मी मुझे बहुत डांटेंगे और गुस्सा करेंगे, लेकिन मेरी माँ भी बहुत एडवांस है।
हाँ, आंटी जी को तो हम कब से ही जानते हैं। चलो बहुत अच्छा है, खूब जमेगी हम सबकी। हाँ नीलम जी, सही कहती हैं आप।
बस जल्दी से आप दोनों हमारी शादी की बात भी कर लीजिए। <laughs>
अरे तुम्हें बड़ी जल्दी है दिवाकर।
अभी हमारी सही उम्र है शादी करने की।
लेकिन अभी तो पढ़ाई भी पूरी नहीं हुई है। तो क्या हुआ बेटी, दोनों साथ के साथ पढ़ते भी रहना, जिंदगी तो तुम दोनों की सेट हो ही जाएगी। हाँ, दोनों ही होशियार हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि ये जिंदगी में अच्छा ही करेंगे। तो इस तरह चारों लोग बैठकर खूब बातें करते हैं। फिर एक शाम को नव्या और सिमरन सब्जी मंडी जाते हैं। नव्या बेटा, क्या सब्जी खानी है? माँ कुछ भी ले लो, कितनी भीड़ है यहाँ, मुझे तो आप ऐसे ही ले आई। मैंने सोचा तेरी शादी होने वाली है, तुझे भी तो सब्जी लेनी आनी चाहिए ना। हम्म, सही कहती हैं आप। चल मैं सब्जी देखती हूँ, तब तक तू अपने लिए कोई फ्रूट देख ले। तो सिमरन सब्जी लेने के लिए आगे चली जाती है और वहीं नव्या फ्रूट देखने लगती है। कुछ देर बाद सिमरन वापस आती है तो देखती है कि नव्या किसी आदमी से बात कर रही है, लेकिन उसे उस आदमी की पीठ दिखाई दे रही थी। अरे ये नव्या किससे बातें करने लग गई, जरा देखूं तो। सिमरन थोड़ा आगे जाती है, तभी नव्या थोड़ी दूर से ही उसे देख लेती है। अरे माँ आइए ना, इनसे मिलिए। और तभी वो आदमी अपना चेहरा घुमाता है। वो कोई और नहीं बल्कि कमल ही था। कमल और सिमरन एक दूसरे को देखकर हक्के बक्के रह जाते हैं। सर ये मेरी माँ है और माँ ये हमारे नए प्रोफेसर हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। अच्छा। लेकिन दोनों ही कुछ बोल नहीं पा रहे थे, बस दबे भावों से एक दूसरे को देख रहे थे। क्या हुआ, आप दोनों एक दूसरे को देखकर हैरान क्यों रह गए? नहीं नहीं बेटा, ऐसा कुछ नहीं है, तुमने ले लिया ना सब? हाँ माँ, ले लिए फ्रूट। सर भी यहाँ सब्जी मंडी आए हुए थे, अचानक मिल गए।
ठीक है बेटा, मैं चलता हूँ।
कमल थोड़ा आगे जाकर रुक जाता है और सोचने लगता है।
तो इसका मतलब सिमरन ने शहर में आकर शादी कर ली और उसकी एक बेटी भी है और मैं आज तक अकेला हूँ। मुझे उससे जवाब लेना ही होगा।
तभी सिमरन और नव्या अपने घर की तरफ जा रहे थे और कमल उनका चुपके चुपके पीछा करने लगता है और आखिर सिमरन का घर भी देख लेता है।
ठीक है, मैं नहा मुझे सिमरन से मिलकर हर बात का जवाब लेना ही होगा।
उसने मुझे धोखा दिया है।
तो अगले दिन नव्या कॉलेज में होती है और वहीं मौका पाकर कमल जल्दी से सिमरन के घर पहुंच जाता है और घर की बेल बजाता है। सिमरन जैसे ही दरवाजा खोलती है वो सुन्न हो जाती है। आप यहाँ कैसे?
बहुत खूब सिमरन, मुझे छोड़कर तुम यहाँ आकर बस गई और बेटी भी है तुम्हारी, और मैं आज तक अकेला रह रहा हूँ।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, आप मुझे गलत समझ रहे हैं।
गलत नहीं समझ रहा मैं, मैंने अपनी आंखों से देख लिया सब। खैर, बहुत अच्छी बात है, खुश हो ना अब तुम?
आप ही तो मुझसे परेशान होकर मुझे घर से जाने का बोल कर गए थे।
सही ही किया था मैंने, तुम जैसी औरत को घर से निकालकर, लेकिन फिर मैं अपनी जिंदगी अच्छे से कभी नहीं जी सका।
मैंने भी तो कहाँ जी जिंदगी आपके बिना अच्छे से, बस नव्या की खातिर मुझे जीना पड़ा।
झूठ बोल रही हो तुम, आज भी तुम नहीं सुधरी हो।
मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, ये सब मत कहिए। आइए आपको दिखाती हूँ कुछ। तभी वो कमल को अंदर ले जाती है और एक अलमारी खोलती है जिसमें नव्या के माँ बाप की तस्वीर रखी थी।
ये कौन है?
नव्या के माँ बाप हैं।
क्या मतलब वो तुम्हारी बेटी नहीं है?
इसके बाद सिमरन दस साल पहले हुई सारी घटना कमल को बताती है।
मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हें आज भी गलत समझा और मैं जानता हूँ मैं पहले भी गलत था। मुझे वेदांत ने सारी बात बता दी थी।
मैं आपसे कह रही थी लेकिन आपने मेरी एक न सुनी और हमारी जिंदगी के दस साल खराब हो गए और आज आप मिले भी तो कैसे मोड़ पर।
ऐसा मत कहो सिमरन, मैंने दस साल तक तुम्हारा इंतजार किया है और आज भी अकेला हूँ। मेरी जिंदगी में वापस आ जाओ प्लीज।
तभी सिमरन कमल को गले लगा लेती है और उन दोनों में फिर से प्यार की शुरुआत हो जाती है। जो वक्त बीत गया वो वापस तो नहीं आएगा।
हाँ, पर हम अपने आज और आने वाले वक्त को अच्छा बनाएंगे। अब मैं तुम पर कभी गलत इल्जाम नहीं लगाऊंगा।
काश ये सब आप पहले भी समझ लेते तो जिंदगी कितनी अच्छी हो जाती।
बहुत बड़ी गलती हो गई सिमरन, सजा मैंने भी उतनी ही भोगी है जितनी कि तुमने।
लेकिन इस बारे में मैं नव्या को नहीं बता सकती, उसे कितना अजीब लगेगा ये सब जानकर।
हाँ सिमरन, इस तरीके से उसे ये सब नहीं बता सकते।
कुछ ही टाइम में नव्या और दिवाकर की शादी हो जाएगी, उसके बाद मैं मौका देखकर सारी सच्चाई उसे बताऊंगी।
ठीक है, तब तक हमें छुप कर ही रहना होगा। अब मैं चलता हूँ कॉलेज।
ठीक है। इसके बाद सिमरन और कमल काफी खुश थे, लेकिन वो सारी सच्चाई नव्या को नहीं बता सकते थे। धीरे धीरे कुछ और वक्त बीतता है और कभी कभी मौका मिलने पर कमल भी सिमरन से मिलने आ जाया करता था। कमल, आप मुझसे ऐसे मिलने आते रहते हैं, कहीं किसी दिन नव्या या दिवाकर ने देख लिया तो परेशानी हो जाएगी।
तुम चिंता मत करो, मैं सब कुछ देखकर ही आता हूँ। दोनों कॉलेज में होते हैं तभी आता हूँ।
अच्छा।
और नव्या की शादी कब है? जल्दी से शादी कर दो उनकी।
क्यों? आपको इतनी जल्दी क्या है उनकी शादी की?
इनकी शादी होगी तभी तो हम दोनों एक साथ रह पाएंगे ना।
नहीं, शादी के बाद भी नहीं। जब मैं नव्या को सारी सच्चाई बता दूंगी उसके बाद ही साथ रह पाएंगे।
हाँ तो शादी तो करो।
बस कुछ ही दिनों में हो जाएगी। वो दोनों भी अब जल्दी शादी करना चाहते हैं।
अच्छा।
आखिर कुछ ही दिनों में नव्या और दिवाकर की शादी भी तय हो गई थी। नव्या अपनी शादी का कार्ड लेकर कॉलेज में कमल के पास पहुंचती है।
नव्या बेटा, बहुत खुश लग रही हो आज।
जी सर, ये लीजिए मेरा शादी का कार्ड।
बहुत बधाई हो।
थैंक यू सर, आपको जरूर आना है।
हाँ बिल्कुल आऊंगा।
तो कुछ दिन बाद नव्या और दिवाकर की भी शादी हो जाती है और नव्या अपने ससुराल पहुंच जाती है। अब नव्या और दिवाकर एक साथ कॉलेज आते थे। तो एक दिन इसी तरह दिवाकर ने कमल को कॉलेज के टाइम में निकलते हुए देख लिया था।
नव्या, तुमने नोटिस किया क्या? काफी टाइम से सर रोजाना ही कॉलेज से चले जाते हैं और दो तीन घंटे में वापस आ जाते हैं।
हम्म, किसी काम से जाते होंगे, इसमें नोटिस क्या करना। देखा तो वैसे मैंने भी है कई बार।
मुझे तो कुछ गड़बड़ लगती है।
तुम कैसी बातें करते हो, गड़बड़ क्या हो सकती है, सर कितने अच्छे हैं।
हाँ लेकिन ये आए दिन जाते कहाँ हैं? आखिर चक्कर क्या है?
अब तुम दूसरों की जिंदगी में दखल देना छोड़ो, अब तुम्हारी जिंदगी मेरे साथ है, बस मुझ में दखल दो।
<laughs> अच्छा जो हुक्म मेरी मालकिन।
लेकिन दिवाकर को चैन नहीं आ रहा था और उसने सोचा कि कमल का पीछा करके सच का पता लगाया जाए। तो उस दिन भी कमल जब कॉलेज से निकलता है तो दिवाकर उसके पीछे हो लेता है।
हम्म, आज तो पता लगा कर ही रहूंगा कि आखिर सर जाते कहाँ हैं। कुछ तो बात है, काफी महीनों से यही चल रहा है।
और कमल सिमरन के घर पहुंच जाता है और ये देखकर दिवाकर के होश उड़ जाते हैं।
ये क्या, सर मम्मी जी से मिलने आते हैं? जरा देखो तो क्या हो रहा है।
तभी दिवाकर चुपके से खिड़की से देखता है तो सिमरन कमल का हाथ पकड़कर बैठी थी और दोनों काफी प्यार से एक दूसरे से बातें कर रहे थे। दिवाकर गुस्से से आग बबूला हो जाता है। अगले एपिसोड में हम देखेंगे कि ये सच्चाई जानकर दिवाकर आगे कौन सा कदम उठाएगा और जब नव्या को पता लगेगा तो वो क्या करेगी। बने रहिए हमारे साथ सिंदूर की कीमत के अगले एपिसोड में। Thanks for watching.
पिछले एपिसोड में आपने देखा कि नव्या और दिवाकर के रिश्ते के लिए सभी राजी होते हैं। एक दिन सब्जी मंडी में सिमरन की मुलाकात कमल से हो जाती है, जहां सिमरन को पता चलता है कि कमल नव्या के कॉलेज का प्रोफेसर है और कमल सारी सच्चाई जानने के लिए सिमरन से मिलता है, जहां दोनों की गलतफहमियां दूर हो जाती हैं। आखिर नव्या और दिवाकर की शादी भी हो जाती है और एक दिन दिवाकर सिमरन और कमल को उनके घर में एक साथ देख लेता है।
अब आगे।
मुझे ये सच्चाई सबके सामने लानी ही होगी। ये दोनों इस तरह अय्याशी नहीं कर सकते।
तो दिवाकर वहां से सीधा कॉलेज चला जाता है। अरे दिवाकर, मैं तुम्हें पूरे कॉलेज में ढूंढ रही थी, कहाँ चले गए थे तुम?
मैंने तुमसे कहा था ना कि कमल सर कहीं जाते हैं और कुछ गड़बड़ है।
हाँ तो क्या हो गया?
तुम्हें पता है वो किसी औरत से मिलने उसके घर जाते हैं।
अरे तो क्या हो गया? वो उससे प्यार करते होंगे, इसमें कुछ गलत तो नहीं है। क्या पता उनका क्या रिश्ता है।
बस करो नव्या, वो औरत कोई और नहीं बल्कि तुम्हारी माँ ही है।
क्या क्या बकवास कर रहे हो तुम?
मैं कोई बकवास नहीं कर रहा।
बहुत हो गया दिवाकर, मेरी माँ के बारे में कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं है। तुम नहीं जानते वो मेरे लिए क्या है।
वो तो मैंने देख लिया कि वो कैसी औरत है।
उस औरत ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, वो मेरी असली माँ से भी बढ़कर है। मैं उनके खिलाफ कुछ भी नहीं सुन सकती।
लेकिन तुम्हारे ना सुनने से सच नहीं बदलेगा नव्या, और मुझे सिर्फ सच्चाई का साथ देना है।
तुम झूठ बोल रहे हो। अगर तुम्हें मेरी माँ पर ऐसे इल्जाम लगाने हैं तो मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूंगी।
ओह, तो तुम उस घटिया औरत के लिए मुझे छोड़ने की बात कर रही हो?
हाँ, मैं तुम्हें छोड़ दूंगी, लेकिन अपनी माँ को कभी नहीं छोड़ूंगी।
ऐसी बात है तो जाओ फिर, रहो उसी के साथ और उसी की तरह बन जाओ।
हाँ जा रही हूँ, आज से हमारा रिश्ता खत्म। तो गुस्से में नव्या वहां से चली जाती है और दिवाकर भी अपने घर आ जाता है। अरे बेटा क्या हुआ, आज मेरी बहू कहाँ है?
मम्मी वो किसी काम से अपनी माँ के पास गई है।
अच्छा, और तू बड़ा परेशान और गुस्से में लग रहा है, क्या बात है?
कुछ नहीं है माँ, बाद में बात करता हूँ।
अरे इसे क्या हुआ अचानक? दिवाकर अपने कमरे में चला जाता है।
अभी मैं अपनी माँ को सारी सच्चाई नहीं बता सकता, अभी सही वक्त नहीं है।
वहीं नव्या भी अचानक घर पहुंचती है तो सिमरन उसे देखकर हैरान हो जाती है। बेटा यहाँ कैसे आई और दिवाकर नहीं आया? बस यूं ही, आज आपके साथ रहने का मन था मेरा। अच्छा, तू बड़ी परेशान लग रही है, कोई बात है क्या? नहीं माँ, कुछ नहीं हुआ। तू झूठ बोल रही है, बता मुझे क्या परेशानी है? कुछ नहीं, बस अभी नई नई शादी हुई है और मेरा आपके बिना मन नहीं लगता। अच्छा हाँ बेटा, ऐसा तो होता है, कोई बात नहीं, चिंता मत कर, धीरे धीरे लग जाएगा। तभी सिमरन नव्या को गले से लगा लेती है और फिर नव्या अपने कमरे में चली जाती है और रोने लगती है। अगर मैंने माँ को सारी बात बता दी तो उन्हें कितना बुरा लगेगा, मुझे झूठ बोलकर इनके साथ रहना होगा। वहीं दिवाकर भी किसी को कोई बात नहीं बता रहा था और इधर नव्या भी चुप थी। तो अगली सुबह नव्या अपने कमरे में ही होती है। बेटा तो तैयार नहीं हुई, कॉलेज नहीं जाना क्या? नहीं माँ, मेरा मन नहीं है। क्या हुआ तुझे? मैं जानती हूँ जरूर कोई बात है, पर तू छुपा रही है।
ये सुनकर नव्या रोने लगती है। अरे बेटा, क्या हुआ? क्यों रो रही है? बात तो बता। बताएगी नहीं तो कैसे पता लगेगा? माँ, मुझे दिवाकर के साथ नहीं रहना। क्या? ऐसा क्या हो गया? बेटा, वो तेरा पति है, तेरी मांग का सिंदूर है। लेकिन मुझसे गलती हो गई जो मैंने उससे शादी कर ली। बेटा, अभी तो तेरी शादी को कुछ दिन ही हुए हैं, अभी तुझे सिंदूर की कीमत का पता नहीं लगा है, और ऐसा क्या हो गया? कुछ नहीं हुआ, वो मुझसे गुस्से में बात कर रहा था, उसने मुझे डांटा। अरे पगली, इतनी सी बात पर कोई रिश्ता खत्म होता है क्या? तू भी बिल्कुल बच्ची है। पर माँ, देख मेरी अच्छी बेटी है ना, मेरी बात सुन, आज कॉलेज में जाकर उससे बात कर, और शादी कोई खेल नहीं है, अब थोड़ी समझदार बन जा। ठीक है माँ। लेकिन नव्या चाहकर भी सारी सच्चाई अपनी माँ को नहीं बता रही थी और वही सिमरन उसे समझा बुझाकर कॉलेज भेज देती है। उधर दिवाकर भी कॉलेज में ही था।
नव्या, मुझे बात करनी है।
मुझे नहीं करनी, बस माँ की वजह से कॉलेज आई हूँ।
प्लीज नव्या, कल के लिए मुझे माफ कर दो, लेकिन मैं जो कह रहा था वो सब सच है।
ऐसा नहीं हो सकता दिवाकर, मेरी माँ ऐसी नहीं है।
देखो, मैं नहीं चाहता कि हम दोनों का रिश्ता उनकी वजह से खराब हो। मैं तुम्हें इस बात का सबूत दूंगा, फिर तो मानोगी।
लेकिन वो कैसे? और अगर ये बात सच ना हुई तो?
तो मैं खुद तुम्हारी माँ के पैरों में गिरकर माफी मांग लूंगा, और तुमसे भी। लेकिन प्लीज हमारा रिश्ता मत तोड़ो।
ठीक है, मैं भी कल गुस्से में चली गई थी, ऐसे मुझे भी नहीं जाना चाहिए था।
ठीक है, तो आज हम इंतजार करेंगे, जब भी कमल सर कॉलेज से निकलेंगे हम उनका पीछा करेंगे।
ठीक है। तो उसी दिन ही कमल मौका पाकर सिमरन से मिलने के लिए कॉलेज से निकलता है और वहीं दिवाकर उस पर नजर रखे हुए था।
नव्या, वो देखो, सर कॉलेज से जा रहे हैं, अब हमें उनका पीछा करना है।
ठीक है, संभल कर, कहीं वो देख ना ले। तो कुछ ही देर में कमल सिमरन के घर पहुंचता है और सिमरन दरवाजा खोलती है। ये क्या, माँ ने दरवाजा खोल दिया और वो अंदर भी जा रहे हैं।
हाँ अभी तो देखो तुम आ।
तो वहीं घर में कमल और सिमरन बैठकर आराम से बातें कर रहे थे और वो एक दूसरे को गले भी लगाते हैं। उधर नव्या और दिवाकर ये सब खिड़की से देख रहे थे। ये सब क्या हो गया? माँ ऐसी है, मैंने सोचा भी नहीं था।
मैंने कहा था ना तुमसे नव्या, और तुम इनके लिए मुझे छोड़ रही थी।
मुझसे गलती हो गई दिवाकर, लेकिन मुझे शर्म आ रही है कि मेरी छोटी माँ है।
अब बताओ, देखा मैंने झूठ नहीं कहा था।
कोई बात नहीं दिवाकर, अब देखो मैं भी इनके सामने जाऊंगी और फिर ये क्या सफाई देती है। तभी नव्या दरवाजे की तरफ जाती है और गुस्से में दरवाजा खटखटाने लगती है। वहीं अंदर कमल और सिमरन घबरा जाते हैं। अरे ये क्या, कौन आया होगा इस वक्त?
डरो मत, खोल दो।
शायद कोई पड़ोसी होगा या कस्टमर, देखती हूँ। सिमरन जैसे ही दरवाजा खोलती है उसके होश उड़ जाते हैं। नव्या तालियां बजाते हुए अंदर आती है। वाह वाह, आपको माँ कहूँ या सिमरन कहूँ?
बेटी, क्या कह रही है तू? आप मेरी ही कॉलेज के प्रोफेसर के साथ अय्याशी कर रही हैं? मुझे तो शर्म आती है आपको माँ कहने में। नहीं बेटा, ऐसा मत कर, तू जैसा समझ रही है वैसा कुछ नहीं है। तभी दिवाकर भी अंदर आ जाता है।
हम दोनों ने अपनी आंखों से देखा है कि आप दोनों कैसे एक दूसरे से गले मिल रहे थे और हंस हंसकर बातें कर रहे थे। दिवाकर बेटा, तुम हम दोनों को गलत समझ रहे हो, हमारा रिश्ता नाजायज नहीं है।
हाँ देख लिया वो हमने। सर, मैंने तो आपको क्या समझा था और असलियत में आप क्या निकले।
सही कहते हैं लोग, कभी भी भोली शक्ल पर नहीं जाना चाहिए, इनकी काली करतूतें ही इनकी असलियत है।
मैं हाथ जोड़ती हूँ बच्चों, ऐसा मत सोचो। आपको शर्म आनी चाहिए। कल आप मुझे सिंदूर की कीमत का पाठ पढ़ा रही थी और अब आपको कुछ नहीं दिखा। जब आपके पति इस दुनिया में है ही नहीं तो आप गैर मर्दों के साथ इश्क लड़ा रही हैं।
बहुत हो गया नव्या बेटा, तुम हद से बाहर जा रही हो।
हद से बाहर तो आप हो गए हैं। आप हमें क्या शिक्षा देंगे? पहले खुद तो कुछ सीख लीजिए।
आपसे शिक्षा लेकर तो बच्चों का भविष्य खराब ही होना है। शर्म आती है मुझे कि आप हमारे गुरु हैं।
ये भी शर्म की बात है कि ये औरत मेरी मुंह बोली छोटी माँ बन गई।
ऐसी चरित्रहीन औरत पर तो कभी विश्वास नहीं करना चाहिए।
तभी कमल गुस्से में दिवाकर की तरफ बढ़ता है और खींचकर उसे एक थप्पड़ लगाता है।
बहुत हो गया दिवाकर, तुम जानते भी हो ये कौन है? हम्म नव्या, तुम जानती हो ये कौन है?
नव्या और दिवाकर एक दूसरे को देखने लगते हैं।
ये मेरी पत्नी है, मेरी इससे शादी हुई थी।
क्या?
हाँ, और मैं ही इसका पति हूँ।
ये क्या कह रहे हैं सर? तभी कमल अपने पर्स से एक फोटो निकालता है जो कमल और सिमरन की शादी की फोटो थी। वहीं सिमरन को चक्कर आने लगे थे और अचानक उसके सीने में दर्द होने लगा।
ये देखो, आज से तेरह साल पहले हम दोनों की शादी हुई थी, लेकिन मेरी किसी गलती की वजह से दस साल पहले घर से इसे जाना पड़ा और तब से तुम्हें ही संभाल रही है नव्या। तुमने तो देखा है ना,
और तभी नव्या जोर जोर से रोने लगती है। मुझे माफ कर दीजिए, ये मैंने क्या पाप कर दिया।
इसने तुम्हारी देखभाल के लिए अपनी जिंदगी का बलिदान कर दिया और खुद विधवा की तरह रही।
तभी अचानक सिमरन दर्द से कराहते हुए बेहोश होकर गिर जाती है। माँ, माँ, ये क्या हो गया?
मम्मी जी, नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। जल्दी से एम्बुलेंस को बुलाओ, इससे हार्ट अटैक आया है।
तभी एम्बुलेंस को बुलाया जाता है और सिमरन को हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है। इलाज के बाद दो घंटे में ही उसे होश आ जाता है। फिर सभी सिमरन के पास जाते हैं। माँ, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने इस दुनिया का सबसे बड़ा पाप किया है जो मैंने आप पर शक किया।
मम्मी जी, मैं आपके पैर पकड़ता हूँ, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे माफ कर दीजिए।
नहीं बेटा, हम भी तुम्हें ये बात बताना चाहते थे, लेकिन इस तरीके से नहीं।
कोई बात नहीं, सब भूल जाते हैं, अब तो सब ठीक हो गया है, अब हम साथ रहेंगे मिलकर।
तो उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाता है। फिर कमल और सिमरन एक ही घर में एक साथ रहते हैं। वहीं नव्या भी दिवाकर के साथ बहुत खुश होती है।